हेलो एवरीवन, आप सभी को सतरैनू के साजे की बहुत बहुत बधाई। तो मैं जा रही हूँ खेत में हरी सब्ज़ी ढूँढने। ये देखिए, हरी सब्ज़ी लगी हुई है। ये हरी सब्ज़ी हिमाचल में खेतों में नेचुरल तरीके से उगी रहती है और ये अलग अलग तरह की होती है जिनकी हमने पहचान की होती है और फिर इसको इकट्ठा करके हम सब्ज़ी के रूप में या साग के रूप में इसको प्रयोग करते हैं। तो चलिए मैं भी इसे इकट्ठा कर लेती हूँ। ये देखिए, एक दूसरी तरह की सब्ज़ी है, मैं इसे भी निकाल देती हूँ। आजकल उतनी अच्छी से अभी सब्ज़ी लगी नहीं है खेतों में, थोड़ी बहुत लगी होती है, मैं उसको निकाल के इकट्ठा कर लेती हूँ। देखिए, ये भी हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। मैं इसकी थोड़ी पत्ती निकाल देती हूँ क्योंकि बाकी पार्ट इसका ख़राब सा लग रहा है, इसलिए मैं इसकी कुछ पत्तियों को ले लेती हूँ। हरी सब्जियाँ हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। ये देखिए दूसरी, एक दूसरी किस्म, इस इनके बाकायदा अलग-अलग नाम भी होते हैं। हरी सब्जियाँ सभी को खानी चाहिए, ये हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। रेगुलरली हमें अपनी डाइट में हरी सब्जियों का और सभी तरह की दूसरी सब्जियों का यूज़ करना चाहिए। ये मैं कुछ लहसुन के पत्तियाँ ले रही हूँ, इससे पूरी सब्ज़ी में एक बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। लहसुन का जो अलग एक टेस्ट होता है वो पूरी सब्ज़ी में मिक्स हो जाएगा और पूरी सब्ज़ी का स्वाद दुगना हो जाएगा। तो मैं कुछ लहसुन की पत्तियाँ भी इकट्ठी कर रही हूँ। हरी सब्जियाँ सभी को पसंद होती है, बहुत सारी बीमारियों को दूर करती है, बीमारियों से लड़ने में हमारी हेल्प करती है। इसे कई बड़ी-बड़ी बीमारियाँ जैसे cancer, heart disease, heat stroke और हाई बीपी जैसी बीमारियों से लड़ने की क्षमता हरी सब्जियों के सेवन से हमें मिलती है। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन और खनिज होते हैं। मोटापे की जिनको समस्या है वो भी हरी सब्जियां खाने से दूर हो जाती है। वैसे भी आजकल बॉडी, हमारी बॉडी में जो पोषक तत्वों की कमी हो जाती है उसको पूरा करने के लिए हम बहुत सारे सप्लीमेंट्स का जो यूज़ करते हैं, उससे अच्छा कहीं ज़्यादा बेहतर है हम इन सब्जियों का, हरी सब्जियों का यूज़ करें। तो हमारे तो खेतों में ये हरी सब्जियां नेचुरल तरीके से उगी रहती है, पूरी तरह से ये ऑर्गेनिक है।
ये देखिए, मैं इकट्ठी कर रही हूँ सारी अलग अलग वैरायटी की सब्ज़ियाँ। हरी सब्जियों में और दूसरी तरह की सभी सब्जियों में जो कैलोरी है वो बहुत कम मात्रा में होती है। ये देखिए, ये वाली हरी सब्ज़ी, इसका नाम मैं बता देती हूँ। इसको हम बोलते हैं राती डांडी। शायद राती डांडी इसको इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इसकी जो जड़ की जो डंडी होती है वो रेड रेड कलर की या पिंकिश होती है। देखिए शेक्शी, आप लोग क्या कहते हैं इन सब्जियों को, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ, क्योंकि हमारा देश विभिन्नताओं का देश है। हर पंद्रह, दस पंद्रह किलोमीटर के बाद हमारी जो रहन सहन है, जो बोली है, वो चेंज होती रहती है। अब हल्की हल्की बूंदाबांदी होनी शुरू हो गई है तो हम घर को चल पड़े हैं। ये देखिए मैंने इतनी सब्जी इकट्ठी कर ली है। अब इसको अच्छे से एक बारी धोना है, फिर इसको अच्छे से छांटना है, उसके बाद ही इसको बनाने के लिए तैयार करना है। ये देखिए मैं अच्छे से इसको साफ़ कर देती हूँ क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत ज़्यादा लगी रहती है इसकी जड़ों में, इसलिए हमें इसे बहुत केयरफुली अच्छे से एक एक सब्ज़ी को उठा के अच्छे से धोना होता है, ताकि इसमें लगी हुई मिट्टी या कोई पत्थर छोटे छोटे कंकर हो वो अच्छे से साफ़ हो जाए। ये अच्छे से सब्ज़ी को साफ़ कर दिया है। अब इसको हमें बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करना होता है, बिल्कुल बारीक ये कटेगी तो अच्छी बनेगी। ये देखिए बारीक मैंने इसे चॉप कर दिया है। चलो अब इसे बनाते हैं। तो सब्ज़ी कट के हो गई है तैयार और कढ़ाई भी मैंने लगा दी है। मैं इसको शुद्ध देसी घी में बना रही हूँ, आप किसी भी दूसरे ऑयल में बना सकते हैं। घी में बनने पर इसका स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। मुझे घी में ये बनाना बहुत पसंद है और हमारे यहाँ इसे तो घी अच्छे से गर्म हो रहा है। अब मैं इसमें प्याज़ ऐड कर रही हूँ। हमारे यहाँ पे सिर्फ इसे मिर्च के छौंक में ही बनाते हैं, सिर्फ मिर्च मिर्च डालते हैं, नमक डालते हैं, थोड़ी हल्दी। पर अगर आपके घर में कोई ऐसा है जो मिर्च नहीं खाते हैं, बच्चे हैं, तो आप प्याज के साथ या दूसरे कोई मसाले उनके साथ भी आप इसे बना सकते हो। मैं सिर्फ प्याज के साथ बना रही हूँ।
प्याज को हमें हल्का गोल्डन ब्राउन करना है। आप चाहे तो प्याज को बस थोड़ा सा गरम घी में चला ले और उसके बाद डायरेक्ट आप इसमें हल्दी नमक ऐड करके सब्ज़ी को ऐड कर सकते हो। तो मैंने इसमें हल्दी ऐड कर ली है। अब मैं इसमें इस साग को ऐड कर दे रही हूँ। थोड़ा सा नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। उसके बाद अच्छे से सब्ज़ी को मिक्स करके आप इसे पकने के लिए छोड़ दे, ढक करके और लो फ्लेम में इसे पकाना है। उसके बाद आप चेक करें, जब पक, सब्ज़ी टेस्ट करने के बाद आपको लगे कि ये पक चुकी है तो आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ, चावल के साथ, जैसे आपका दिल करे इसे आप इंजॉय कर सकते हैं। तो अब मैं बनाने वाली हूँ पहाड़ी पोल्डू। तो मैंने कढ़ाई लगा दी है, आग जला दी है और तेल भी उसमें डाल दिया है और आटा भी मैंने लगा के रख लिया है। तो अब मैं पोल्डू बनाती हूँ। तो देखिए मैं अब शुरू कर रही हूँ पोल्डू बनाना। आज सतरेणु का साजा है तो हमारे में हलवा, पूरी, कुछ स्पेशल डिश ऐसे टाइम पे बनाते हैं। सतरेणु के साजे में ऐसा हमारे हिमाचल में ऐसी मान्यता है कि देवभूमि के जितने भी देवी देवता होते हैं वो आज के दिन सारे स्वर्ग जाते हैं। और पंद्रह दिन के बाद जब पंद्रहणु होता है, पंद्रू होता है, उस दिन सभी देवी देवता स्वर्ग से धरती पे वापस आते हैं, ऐसी हमारी मान्यता होती है। तो ये मैं पुल्डू तैयार कर रही हूँ। पूरी भी आप कह सकते हैं, हमारे पोल्डू कहते हैं, क्योंकि पूरी से ये थोड़े मोटे होते हैं, बड़े होते हैं और जब हम इनको बनाते हैं तो इसमें विशेष तरह का बीच में एक छेद किया जाता है, शायद तभी इनको पोल्डू कहते होंगे। तो देखिए मैं कर लेती हूँ सारे पोल्डू बन के, बना के तैयार, फिर आपको दिखाती हूँ। इस तरह से इनमें छेद किया जाता है और गरम तेल में डीप फ्राई किया जाता है। तो ये पोल्डू आप किसी भी सब्ज़ी के साथ, दाल के साथ, चटनी के साथ, किसी भी जिस जैसा भी आपको पसंद हो, किसी भी तरह के व्यंजन के साथ आप इसका स्वाद ले सकते हैं। हमने आज बनाई है हरी भाजी।
तो चलिए आपको तैयार करके दिखाती हूँ कैसे बने हैं। ये मेरे पोल्डू हो गए हैं तैयार। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल। वीडियो का कोई भी पार्ट इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ himachali पीपल चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.